बात करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो में, और इस वीडियो में हम बात करने वाले ug admission 2024 को लेकर के। तो जो भी स्टूडेंट जो है लगातार कमेंट करके पूछ रहे हैं कि क्या हम अपने स्ट्रीम को चेंज कर सकते हैं कि नहीं, क्या हम अपना पूरा फॉर्म एडिट कर सकते हैं कि नहीं, इसके बारे में जानकारी दीजिए। तो आज की इस वीडियो में हम यही जो है चर्चा करने वाले हैं। तो वीडियो में शुरू से लेकर के अंत तक बने रहिएगा। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए व्यूअर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करना नहीं भूलिएगा। आगे आने वाले समय में आपके एडमिशन प्रोसेस से लेकर के एग्जामिनेशन, एग्जामिनेशन का जो पूरा सब्जेक्ट है, सिलेबस है, इन सभी चीज़ों के बारे में जानकारी आप सभी को मिलती रहेगी। तो ClickToday यूट्यूब चैनल के साथ आप सभी जुड़ जाइए। अभी सब्सक्राइब वाला बटन दबाइए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। साथ ही हमारे telegram channel को भी ज्वाइन करके रखिए, वहाँ पे भी आपको अपडेट जो है मिलते रहेंगे। तो देखिए 2024 में जो भी स्टूडेंट जो है अपना नामांकन करवाने जा रहे हैं बी ए, bsc और b.com में, उन सभी का जो है फॉर्म भरने का जो आखिरी तिथि है वो आज है, यानी कि 31 मई तक जो है फॉर्म भरा जाएगा। आप सभी को फॉर्म भरने के लिए bihar university का Official Website से जाकर के अप्लाई करना रहेगा। जिन्होंने अभी तक के अप्लाई कर लिया, जिनका भी पेमेंट पेंडिंग का समस्या दिख रहा है, उनका पेमेंट अपडेट हो जाएगा। चिंता करने की बात नहीं अगर आपके अकाउंट से कट चुका है पैसा तो। जिनको फॉर्म एडिट करना है, जिनको स्ट्रीम चेंज करना है, तो मैं आपको क्लियर और स्पष्ट रूप में ये बता दूं कि जो स्टूडेंट ने जो है मान लीजिए कि साइंस से अपना ट्वेल्थ किया है और अभी गलती से बहुत लोग कह रहे हैं कि हमने आर्ट्स ले लिया, हमने गलती से कोई और सब्जेक्ट चूज कर लिया जो नहीं करना था, तो देखिए स्ट्रीम आप पूरा आप चेंज नहीं कर सकते हैं। यानी कि अगर आपने bsc में अपना नाम दिया है तो अब आपको, अ, bsc में ही रहना पड़ेगा, या अगर बीए में आपका नाम हो चुका है, आप चाह रहे हो कि बीए से हम बी, bsc में आ जाए, तो वो आप चेंज नहीं कर पाओगे। सिर्फ कुछ डिटेल्स आप चेंज कर पाओगे जब एडिट का ऑप्शन आपको मिलेगा तो। और एडिट का ऑप्शन, अ, लेने के लिए आपको यू एम आई एस को मैंने पहले भी बोला था, आप लोगों को मेल करना रहेगा, ऑफिशियल मेल आईडी जो उनका है उस पर मेल करके, और उनको ये बताना होगा कि आपका क्या-क्या प्रॉब्लम होगा, तो उन सारे ऑप्शंस को इनेबल किया जाएगा। ठीक है, स्ट्रीम आप डायरेक्ट से चेंज नहीं कर सकते हो। बहुत लोग का डेट ऑफ बर्थ में कुछ इशूज़ है तो उसको भी शायद से आप चेंज नहीं कर पाओगे। अब देखना रहेगा जब ये ओपन होगा। हालांकि जिन्होंने अभी तक अप्लाई नहीं किया है उनको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर के आप लोग अप्लाई कर लीजिएगा। ठीक है, ये date, uh, online applying last date 15/5 था, इसको बाद में बढ़ाया गया, वो 31 मई तक हो चुका है। इसके ऊपर जो लिंक पे क्लिक करिएगा तो लिंक पे क्लिक करने के बाद जो है वेबसाइट कुछ इस प्रकार से खुल करके आप सभी के सामने आ जाएगा रजिस्ट्रेशन के लिए। जिनका भी ऑलरेडी जो है रजिस्टर हो रखा है वो साइन इन पे क्लिक करेंगे। साइन इन पे क्लिक करके अपना जो डिटेल्स है वो इंटर करेंगे और उसके बाद एडिट का ऑप्शन जब इनेबल होगा, अभी फ़िलहाल इनेबल नहीं हुआ है क्योंकि आज तक तो फॉर्म ही भराएगा। जब फॉर्म भराने का डेट ख़त्म हो जाएगा तो 3-4 दिन का आपको टाइम मिलेगा एडिट करने का। उसमें आपको एडिट कैसे करना है ये हम आपको बताएंगे और आप लोग को ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए आप लोग जो है अभी धैर्य बनाए रखिए, आपका फॉर्म एडिट होगा। लेकिन स्ट्रीम आप डायरेक्ट से चेंज नहीं कर सकते हो। मान लीजिए कि अगर आपने बीए में एडमिशन ले लिया, वापस चाह रहे हो कि नहीं bsc से ही कर लेते ग्रेजुएशन, तो आप एक नया फॉर्म भर दो, वो डिटेल्स चेंज करके, मतलब आप मोबाइल नंबर, ईमेल सब कुछ चेंज करके अपना नया फॉर्म भरोगे तो फिर आपका उसमें नाम आ जाएगा। लेकिन अब अगर आप चाहोगे कि पुराने फॉर्म के साथ ही जो पैसा भरे हैं उसी के साथ हम चेंज कर ले, तो वो चेंज नहीं हो सकता है। शायद अगर ऑप्शन मिले तो देख लीजिएगा, हालांकि मुझे नहीं लगता है कि वो ऑप्शन आपको दोबारा दिया जाएगा, क्योंकि वो आपको सही सही आपको डिसाइड करना रहेगा कि ग्रेजुएशन आप किस चीज़ से करना चाहते हैं। तो 2024 से 28 सेशन में जिन्होंने भी अपना जो है आवेदन कर रखा है उनको अभी पाँच जून तक का इंतज़ार करना होगा। पाँच जून को बारह बजे एक बजे जो है मेरिट लिस्ट पहला जारी होगा, उसमें जो है कट ऑफ कितना जाता है नहीं जाता है ये सब कुछ पता चल पाएगा। तो पाँच जून को पहला मेधा सूची जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। जिन्होंने अपना फॉर्म भर लिया है और जिनका कुछ त्रुटि है तो उसके लिए एक दो दिन का टाइम तभी मिलेगा जब आप यू एम आई एस को मेल करिएगा। यू एम आई एस का मेल आपके लॉगिन करने के बाद जो है आपको दिखाई देगा और उनको जो आप मेल करोगे तो वो आपको आगे रिस्पॉन्ड करेंगे या फिर जो इनेबल करेंगे एडिट का ऑप्शन। इसलिए आपको परेशान होने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। तो आज की वीडियो में यही रिपोर्ट आप सभी को देना था कि आप लोग धैर्य बनाए रखिए, आपको जो है सारा इन्फॉर्मेशन जो है मिलता रहेगा टाइम टू टाइम। अगर आपके कुछ सवाल है, सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके पूछ लीजिए। एडिट का ऑप्शन आज के बाद ही खुल सकता है, ठीक है। तो आज लास्ट डेट है फॉर्म भरने का B A B S C B com में यू जी के लिए, अंडर ग्रेजुएशन के लिए, ठीक है। तो तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।